हेलो एव्रीवान कैसे हूँ आप लोग वेलकम बैक टू माय ब्लॉग तो आई होप आप लोग बहुत अच्छे हैं और मैं भी ठीक टाक हूँ खासी मतलब मुझे बहुत हो रही है पिछले ब्लॉग में मैंने जैसे बताया है डॉक्टर के पास भी मैं गई थी तो इससे अब तो थोड़ा सा ही रात मिला है तो आज थोड़ी सी घर की क्लीनिक में लगी हों वैसे धिपावली में तो सब घर में होती है पर हमारे tutorial कि तर मेरे दुर्गा chi साइड मेरा बैंगल के साइड है तो वे जानते ही है बैंगली कल्चर में दुर्गा पूजा की कितनी होती है तो निकालते हैं उपर से लेकर नीचे तक चले गए थे वही उनका वीडियो में थोड़ा सा मैंने बनाया था मैं हस रही थी कि आपने भी तो काम केसले थोड़ा सा दिखाना तो बनता है तो है इक्लीनिंग वेगरा मैंने जल्दी यल्दी किया मतलब डीप क्लीनिंग नहीं बोलूगी लेकिन हाँ दुर्गापुजा भी 15 दिन साइध हो गया है तो उसके बाद जो थोड़े जाले वाले चादर चेंज करना यह सब करना गंदे हो रहे थे कुछ गंदे हो रहे थे क्योंकि सिर में बंदा होता ही है दूल वेगरा उड़ते हैं तो वह हुआ फिर नहा दोकर में जल्दी जल्दी आ गए थी खाना बनाने और इसलिए कम टाइम है आज कल दिन भी बहुत चोटा हो रहे है तो मतलब कम टाइम में सारी चीज करना नहीं हो रहा रहा था तो यहा मैं सब रेडी करके गई थी कि आऊंगी और तुरंद बनाऊंगी क्योंकि साफ सपाई करने जो बहुत टाइम लगता है तो बस यह चावल बना रही हूं और धनिया पता की चटनी बनाऊंगी तो बस फूल को भी को यहां पर मैं फ्राइ कर रही हूं क्योंकि आलू बॉल हो फिर प्याज मसाले सब को मैंने अच्छे से मतलब रेडी किया और सब फ्राइ होने के बाद फाइनल यह मेरा सबजी है पानी देकर उबाला और थोड़ी सी रस वाली सबजी है क्योंकि आज दाल वेगरा कुछ नहीं बनाया है तो चावल तो फिर मैंने सूचा एक चावल औ सबजी थोड़ा खाली लग रहा है तो इसके साथ मैंने यह बैगन फ्राइ कर दिया मतलब बैगन को भून रही हूं इसका चुका बनाऊंगी जो कि मेरे हजबन को पसंद है पापा को पसंद है मतलब को पसंद है तो मैंने चले दोतर का सबजी हो जाएगा और एक चावल औ तो कंगी भी नहीं किया अभी तक और अभी टाइम पूरे तीन बज रहे हैं दिखने रहा लाइट के रिफलेट के कारण क्योंकि वहीं पर लाइट लगी है तो तीन बज रहे हैं और अभी आई हूं बेड़फिट वगरा डालोंगी और अभी बिलकुल हिम्मत नहीं कर रह करते हैं तो इस टाइम में खाना का क्या कुछ करने का मनने करता है थोड़ी देर के रहे हैं मैं सूती नहीं हूं तो थोड़ा सा लेटती हूं या फोन में देखती हूं या वीडियो अगर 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 करती हूं ये सब में काम करती हूं तो वहीं भी बहुत है वी काम दिमाग में बहुत सारे चल रहे हैं, बहुत कुछ कुछ काम करना है, क्योंकि मुझे अपने माई के भी जाना है, चट पुजा में उसकी वितियारी करनी है, अभी तो कुछ नहीं हुआ है, इतार दिपावली है, दिपावली के बाद दो दिन फिर मोग बीजी रहते हैं, दिवाली के बाद मेला बगरे हम लोग भूमते हैं, अभी तो दुर्गापुजा का मेला के कारणों जो खासी ठीक हुआ नहीं, अभी तो दिपावली का मेला फिर चट पुजा में जाना है, ये, देख सकते आप लोग मतलब रात में बहुत प्रब्लम होती है दिन तो कि किसी तरह पार हो जाता है रात में बहुत प्रब्लम होती है तो बस चलिए देखते हूं बैट सिट वेगरा ढाल लो उसके बाद मुझे यूटूब वीडियो भी एडिट करना है तो चलिए एक दो घं तो यहां सबसे पहले मैं खिड़की लगाऊंगी क्योंकि एक तो केमरा में दिक्कत होता है खिड़की जब खुला रहो मैं रिकोडिंग और तो वीडियो कालेटी उतनी मेरा रिफ्लेक्ट करता है तो पहले वह बंद किया और ठंडडी ठंडी हवा भी आने सुरू हो गई थी क्योंकि अब तीन बज गए और तीन अभी के टाइम में तीन चार बजना मतला समझो कि यहां साम हो ही चुकी है ऐसी हालत हो जरी है अब मतला खाते पीते तो लग रहा कि दिन कप पार हो जाएगा पता भी नहीं चलता है तो यहां पर जल्दी से मैं बैट कबर और तक्य कबर यह सब को में लगा लूँ और यहां पर लगा रही नहें हो तक्या कबर मुझे थोड़ा सा टाइक लग रहा है मैंने सब्स्रेसे पता नहीं होगा कि नहीं ओड़ा सा और मोटाइस से मैंने सब्स्रेश carrier के बढ़ एट को सेटिंग करना है और एक साइड वाली जो फूल आपना बेट्चित में ब्डेट में बेट्चित 2 को यहां बाला SU कहते हैं कल के बलोग में साइभ! इसमी मैंने अइसे डालना पाटाक। पर इसको मुझे ऐसे डालना पड़ रहा है, क्योंकि बेट चिर में थोड़ा सा छोटा हो रहा था, बेट पे छोटा हो रहा था, तो यहां पर अलग किसम का कपड़ा जोइंट किया है इस साइड में, और हम लोग ऐसे ही कहते हैं, क्योंकि हम लोग 3 है, तो यह चल जा रहा है, मैचिंग हो जा रहा है, तो पुरा सेट हो जा रहा है, डेली उसके इसाब से ठीक है, मात रहा थाईसोर रुपे की मैंने यह बेट शीट खर दी है, जिसमें 2 पिलो कबर और बेट सीट है, तो जो की ठीक ठाक है तो बस दिपावली आया है तो क्लेनिंग होई है तो मैंने इसको डाल दिया कि आज से ऐसे रहेगा भी दो-चार दिन ऐसे ही रहेगा सापसुतर अच्छा रहता है और बाहर भी कर दिया है देख से वहां पर पुराने वाले डाला है क्योंकि अब बच्चे वहां पर खेलते हैं बता बीर भी टूशन पड़ता है बहुत गंदा करता है इसलिए उसको पुराना वाले ही डाला है तो चलिए अब आराम से बैठती हूं मैं और थोड़ा घर का तो काम होके अब थोड़ा तो मैंने तो बोला था फिर सां में मिलती हूं उसके बात मैंने साम निभी बना विए नेक्स टी सुबा भी निभी बनाय और नैक्स टी रात की masa को देख शकतो मैं ऊपर थी और हस्बेब्ड़ा पे न जितने भी दिवाली में जो light लगतें वो सब चेक करने बैठे थे कुछ कुछ काम फिर मैंने जाकर किया और यहां पर अब खाने का टाइम हो चुका है तो बस खाना निकाल लेकर आई हूँ हूँ हुआ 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 है कि आज जल्दी से तो यह वाला देखे यह पर इसको नेनुआ की सबजी मैंने बनाया है नेनुआ की आलू और थोड़ा सा चना दाल देकर तो दोती नहीं था तो मैं थोड़ा सा आलू और चना दाल दे दिया और रोटी बनाया तो रात को फिर खानों ना खाने के बद मैंने वीडियो नहीं कुछ बनाया अब नेक्स डे फिर से मॉर्णिंग में यहां पर मैं मेल रही हूँ तो वही सुभा के जो स काम कर रही हो बरतन विगरा पड़े हुए हैं किचन की हालत सुबा में बहुत खराब रहती है अब रुकलियटीफिन उसको भीजना सबको नास्ता देना चाय दूद बहुत कुछ तो सब मैं कर रही थी और उसके बाद पिर भई सबको सबकुछ नास्ता विगरा सबको कराने क नहा दोकर मैं आ चुकी हूँ फिर सही किचन में खाना बनाने के लिए दोपहर का खाना तो उसके बाद कोई वीडियो ही नहीं नहीं बनाया और आज कल ऐसे हो रहा है जब याद रहा तो वीडियो बना रही हूं इसलिए कुछ-कुछ कुछ क्लिप सेट रहा तो ऐसे क्या हो में पर जातना वज्ट असके ब्लॉग थीन दिन ब्लॉग मुझे एक सदमा पर सेट सीज हूँ परतीकिलर एक दिन का सो पूरा कर ही नहीं पा रहा हूं तो यहां इहां पर आलू फ्राइयोरा है और यह पर आलू पोस्तू बनरहा हूं और यहीं आपर पोस्तू लूं रहें बनाये मतलब आज थर्जडे है नहीं तो मैं भूल जा रहे थी किस दिन किस दिन का ये ब्लॉग है कि हर थर्जडे को मेरी या पोस्टू बनता ही है क्योंकि लसन पे आज नहीं बनता इसलिए तो वो तो दो पहर तक था जो खाना बनाया और आब हो चुकी है रात तो पिछले दिन के पिछले दिन साथ मैं दिखाया था हजबें लाइट वगेरा सब ठीक कर रहे थे दिपावली के लिए तो अब दोनों बाप बेटे उपर लगे हुए है दिपावली की तयारी में मतलब घर को सजाने का लाइट वगेरा लगाने का तो मैं तो नीचे खाना बना रहे थी और दोनों बाप बेटे उपर लगे हुए हैं देख सकते हो कलर मतलब लाइट वगे लगा रहा है और ये हमारे घर के सामने एक लाइट लगा है तो husband लगा रहे हैं इधर से तो हमारा घर दिखेगा नहीं है और हमारा घर ऐसा है नहीं है कि में रोट पर जाके यह दिखता है क्योंकि घर के चाहतों पेर रोट बगेरा है और वहां से recording अच्छे नहीं हो पती है मैं दिखाऊंगी नीचे से जाकर तो husband अभी लगा रहे हैं और ये रहा अबीर तो मैंसे body के उपर में कितना थन्ड लग रहा है नीचे में मैं खान रोटी बना रहे थी कितना गरम लग रह था मैं ऐसे ही चले आई और आकर देख रही हमारे धर बहुत थन्ड लग रहे हैं तो ये रहा उपर से हमारे मौले और गर का व्यू जो कि बहुत कई भी नहीं लगा है तो क्योंकि मेरा घर पीछे के साइड है ना तो पीछे के साइड दिखता है रोट के उस साइड सामने से दिखेगा भी तो यह रहा मैं नीचे से आ गई हूँ अप लोगो दिखाने के लिए अभी पूरी तरसे सारी लाइट ल लिंग आता है तो यही तो आज के लिए ब्लॉग बस इतना ही तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई